कौनसी दवाई हमारे काम की है? क्या समाधान है? क्या उपाय है? ये तभी पता लगाया जा सकता है और ये तभी समझ में आता है जब हमें समस्या का पता हो जब हमें बीमारी का पता हो अगर हमें बीमारी नहीं पता अगर हमें समस्या क्या है दुख क्या है पीड़ा क्या है उसका नहीं पता तो हम दबाई नहीं ले पाएंगे और अगर लेंगे तो वो गलत हो जाई तो कृष्ण अर्जुन को क्या बता रहे हैं क्या समझाने का प्रियास कर रहे हैं कृष्ण के किन सवालों को कृष्ण खत् मस्त हैं तो हमें कृश्ण की बातें में समझ नहीं आएंगी अगर आप किसी मेडिकल को पढ़ें उससे पहले अगले अध्याय के श्लोकों को पढ़ें कृष्ण अरजुन से क्या कह रहा हैं उसको समझें उससे पहले आवशक है कि हम अरजुन की इस्थिती को अच्छे तरह से समझ लें क्योंकि अरजुन की जो इस्थिती है वास्तों में वो हमारी अपनी तकलीफ है अशान्ति है अगर आप खुद को कमजोर पाते हैं यदि आपके मन में द्वंध है सही गलत का यदी आप निर्णे नहीं कर पा रहे हैं यदि कि आपके सांथ अन्याए हो रहा है आपका शोषण हो रहा है किन्तो फिर भी आप किसी धारणा के कारण किसी माननेता किसी परंपरा के कारण या धर्म का ग्यान ना होने के कारण किसी सिद्धान्त या नियम के कारण या धर्म संसिक्रती और समाज की सीमाओं और मरुयादाओं या किसी अन्य कारण से अपने दुख अपने बंधनों और कमजोरियों से बाहर नहीं आ पा रहे हैं तो आप भी अभी उसी कुरुचेत्र में खड़े हैं जिसमें की अरजुन खड़े थे आप भी उसी में हैं अगर आपकी स्थिती ऐसी है और आज अगर हम देखें तो 99.99 प्रतिशत लोगों का जीवन वैसा ही अशान्त है तनाओं में हैं बेचे नहीं है धर्म और अधर्म क् में हैं बोगी पता है सही गलत करनेनें नहीं कर पाते हैं अगर गलत हो भी रहत तो उसे ठीक करने का सहसuda हैं या मोहो काम क्म लूब जैसी व्रतियों से सब ग्रसित है तो इसलिए आपको अर्जुन की इस्तिती को अच्छे से समझना चाहिए क्योकि वही में इस्तिति की भी है तो वह कौन सी कमजोरियां हैं जिनके कारण तुम अन्याय का सामना करने में स्वेम को समर्थ होते हुए भी समर्थ होते हुए भी असमर्थ पा रहे हो किन कमजोरियों के कारण जिसे अरजुन में वो ताकत थी क्योंकि बाद में भी अरजुन ही लड़ा लेकिन किन कमजोरियों के कारण वो शुरुआत में नहीं लड़ पाया था तो तुम्हारा असली तुम्हारा असली दुश्मन कौन है यह जानने के लिए आपको अरजुन के इस्थिती को समझना होगत से जहां अरजुन फसा है जो उनकी कमजोरी सकते हैं और अभी एक अध्याय एक के सार के रूप में हम इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या-क्या घटनाएं हैं क्या-क्या बाते हैं जो अरजुन कह रहा है क्या-क्या घटनाएं घट रही उन पर हम एक नजर डालते हैं ताकि एक वीडियो में हम पूरे एक अध्याय को स अपने मन में, अपने बारे में चाहे कितनी ही बड़ी-बड़ी कलपनाई कर लें, सपने सजा लें, कितनी ही कहानिया गड़ लें, वो सब किसी काम की नहीं हैं, किन्तु आप कितने बड़े योद्धा हैं, कितने बड़े सूर्मा हैं, ये तो तभी दिखाई देगा जब मेद मेदान में उतरोगे मेदान में उतरने से पहले अर्जुन की सिति भी वैसी थी अर्जुन दोड़ा दोड़ा आया था बल्कुल जोस में आया होगा और मेदान में पहुचते ही उनकी सिति की उनकी भी हवा निकल गए हाथ कापने लगें तो आप क्या सोचते हैं और क्या आप वास्तों में हैं, इन दोनों में बहुत फर्क होता है, और आप क्या हैं, ये तो तभी दिखाए देगा जब मेदान में उतरोगे, क्योंकि जिन्दगी के बारे में चाहे कितनी ही बड़ी-बड़ी बाते आप पढ़ लें, सुन लें, चिला-चिला के कह दें, किन्तु आप कि कुछ जाना होगा, बहुत कुछ समझा होगा, लेकिन आपके जिन्दगी इस बात के गवा होगी, कि आपने कितना समझा, कितना जाना, कितना पढ़ा, आपकी जिन्दगी बताएगी कि आप जी कैसे रहे हो, आप जी कैसे रहे हो, इस से पता चलता है, आपने चाहे कुछ भ सब कुछ चले रहते हैं तनाव है शांति है तो आपने जो जाना जो समझा वो कितना समझा यह तो आपकी जिंदगी सही पता चलता है इसका प्रमान आपकी जिंदगी होती है और यह तब और सही ढंक से पता चलता है जब अर्जुन जैसी स्थिति होती है जहां उचित और जो आवशक है और जो सही है वे करने में अरजुन की भाथी आपके हाथ कापते हैं या नहीं आपका गला सूखता है या नहीं आपके हाथों से गंडीव छूडता है या नहीं इसी से पता चल जाता है कि आप कितने बड़े धार्मिक हैं यूँ तो आप बहुत चिलाते हैं कि हम धार्मिक हैं, हमने इतनी किताबे पढ़ ली हैं, हमने ये ये सुना है, ये ये पढ़ा है, ये ये जाना है, और आप बिलकुल कपड़े पहन लेते हैं, नगाने कैसे कैसे मालाएं पहन लेते हैं, सत्रे तरह की कर्मकान करते रहते हैं पर आप कितने बड़े धार्मिक है यह तब समझाता है जब धर्म के लिए जो उचित और आवशक है वो करना की जरुरत होती है तब आप कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं या आप भी अरजुन की तरह ही बिल्कुल उथले धर्म के उथले ज्ञान से भरे हुए थे और उसके कारण अरजुन वहीं पर अटक गए पहले ही आपके स्थिती भी अगर वैसी हो जाती है तो फिर आप धर्मिक नहीं है क्योंकि धर्म का ग्यान, धर्म के नाम पर जो ग्यान था वो तो अर्जुन के पास भी था, उनको भी ग्यान था पर वो था कर्म कांड वाला ग्यान, वेदान्त से उपनिशिदों से उनका दूर दूर तक कोई संबन नहीं था, इसलिए अर्जुन की स्थिति फिर वह होती है, और असली अर्जुन हमें अंत में जाकर देखने को मिलते हैं, जो वेदानतिक अर्जुन कहें जा सकते हैं तो गीता के अध्याय एक में, तो शुरू में तो यह होता है कि दूर्योधन द्रोणाचारी को बताते हैं कि कौन-कौन से अपनी सेना में योता हैं, किस तरह से सेना की व्यास्ता है पूरी, सब कुछ समझाते हैं तो आप यह देख सकते हैं कि चाहे आप धार्मिक हो या धार्मिक, पर जो अधार्मिक व्यक्ति होता है, जो सिर्फ अपने स्वार्थों के लिए बड़ी-बड़ी लड़ाईया लड़ता है, जो दूर्योधने, वो सिर्फ अपने स्वार्थों के लिए, अपने लालच के लिए ही लड़ाई लड़ रहा है लेकिन उसके आप आप देख सकते हैं कि वो व्यक्तिक कितनी तयारी कर रहा है किपने सूज बूच से ऐat two-ない कितनी बुद्ध्यमानी से सारे काम कर रहा है पूरी सेना त्यार कर रहा है, समझा रहा है और एक दूसरे के खिलाफ उनको भड़का रहा है ताकि वो युद्ध करने से पीछे ना हड़ जाए कही इनमें गुरु और शिश्री के बारे में कुछ प्रेम न जाग जाए अनेक तरीके से वो कोशिस कर रहा है ताकि युद्ध में ये पूरी ताकत से लड़े तो आप देख रहे हैं किस तरह से वो व्यक्ति जो सिर्फ अपने स्वार्थों के लिए जी रहा है, काम कर रहा है वो कितनी महनत कर रहा है, आज भी हम देखते हैं जो बड़ी बड़ी कंपनियां, बड़े बड़े लोग दिखते हैं जो बहुत अधिक महनत करते हैं जो बहुत ज्यादा महनत करते हैं ज्यादातर उनमें वो लोग होते हैं जो सिर्फ अपने स्वार्थों के लिए, अपने लालच के लिए अपने अहंकार को ही बढ़ावा देने के लिए काम करते हैं और उसके लिए वो हर हद से गुजर जाते हैं गलत से गलत और बिलकुल नीचे से नीचा और घटिया से घटिया काम भी करते हैं फिर उसमें चाहे प्रकृति का शोशन हो नदियों तालाबों को खराब करना हो जानवरों को काट काट के मार मार के उनका शोशन करके धन कमाना हो जनता का शोशन करना हो चाहे जातिवाद के नाम पर समाज में भेदभाव फिलाना हो धर्मे के नाम पर चाहे लड़ाय दंगे करना हो या राजनिती करना हो, कुछ भी करना हो जो व्यक्ति अपने स्वार्थों के लिए, अपने लालच के लिए अपने अहंकार को बड़ावा देने के लिए, पदप्रतिश्चा सम्मान पाने के लिए करता है, वो पूरी त्यारी के साथ करता है और दूसरी तरफ इसी बीज हम देखते हैं अरजुन को जो अपने आपको धार्मिक कहते हैं पर धर्म के नाम पर सिर्फ वो कर्म काइंड में उल्जे रह जाते हैं और जिस उसके कारण जब एक आमने सामने के लड़ाई की बारी आती है जब वो करने की बारी आती है, धर्म के लिए लड़ने की बारी आती है धर्म के लिए जो आवशक है वो करने की बारी आती है उस समय इनकी हवा निकल जाती चाहे वो तरक का ग्यान हो, तरक वितरक करना हो, समवाद करना हो चाहे लड़ाईयां लड़ना हो, कुछ भी करना हो अगर धर्म के पक्ष में जब करने की बारी आती है तो ये लोग कुछ नहीं कर पाते हैं जो अपने आपको धर्मी कहते हैं बहुत मुश्किल से कोई एक आदा मिल जाता हो तो ठीक है वनना मिलता नहीं क्योंकि धर्म के नाम पर ये जो कर रहे होते हैं वो मात्र पाखंड होता है, कर्म कांड होता है ये सिर्फ ये भी अपनी पद प्रतिष्ठा के लिए अपना नाम बनाने के लिए पहचान बनाने के लिए कर रहे होते हैं इसी के कारण ये देश भारत भी इतना गुलाम रहा इतनी लड़ाईया हारी सब कुछ हुआ क्योंकि गीता इन्होंने कभी पड़ी नहीं गीता के नाम पर बस भागवत पुरान और गरूर पुरान और ना जने क्या क्या ये पढ़ते रहे दे उनमें उल्ज़र है जो कि धर् विर्थ है रहें अब कम उनमें नाम मात रहा है जो धर्मिक और आपकी सारी इससे और अगर वह बकवा से नहीं होती तो उनको पढ़कर तुम्हें फिर तनी ताकत आने थी इतनी समझ आने चीए थी इतनी बुद्धी प्रखर हो जाने चीए ऩी कि तुम लड़ पाते हैं सह अंद विश्वासों स्वारतों में ही लिप्टे रह गये तो गीता में पहले होता है कि दूर्योधन अपनी सेना का वर्णन द्रोणाचारी के सामने करते हैं उसके बाद इधर भी जो पांडव सेना है उस तरफ कौन-कौन है क्या-क्या है क्या बरस्ता है उसके बारे में भी समझाते हैं तो देख रहे हैं पहले तो दूर्योधन अपने तरफ का पूरा व्यवस्तित कर रहा है क्या है क्यों है कैसे है क्या करना है क्या नहीं करना सब कुछ और इधर क्या-क्या है इधर की ताकद और कमजूरियां क्या-क्या है वो सब भी दूर्योधन देख रहा है तो ये होते हैं वो लोग जो सिर्फ अपने लिए करने के लिए सिर्फ अपने लिए करने के लिए सब कुछ हर हथ से गुदर जाते हैं वो नहीं देखते हैं फिर सामने कि कौन है कि अपना है पराया है अच्छा है बुरा है सही हो रहा है गलत हो रहा है कुछ नहीं देखते हैं बिल्कुल राक्षस की तरह हो जाते हैं कि अपने स्वार्थ के लिए जो भी करना पड़ेगा वो करेंगे अब आते हैं अर्जुन की तरफ तो दोड़े-दोड़े मेदान में आते हैं शंक भी बच जाता है और युद्ध शुरू होने से एक दम पहले कुछ छण पहले श्री कृष्ण से अर्जुन का यह कहना अर्जुन कहते हैं कि है अचुद्ध मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच में खड़ा कीजिए और जब तक कि मैं युद्ध छेतर में डटे हुए युद्ध के अभिलाशी इन विपक्षी युद्धाओं को भले परकार देख लूँ कि इस युद्ध रूप व्यापार में मुझे किन किन के साथ युद्ध करना है करना योग्य है तब तक उसे खड़ा रखी तो युद्ध शुरू होने से कुछ छण पहले श्री कृष्ण से अर्जुन का यह कहना कि रत को दोनों सेनाओं के मद्ध में लेकर चलिए और बि अर्जुन का यह कहना युद्ध शुरू होने से पहले एक तरफ तो यह अर्जुन जो है अर्जुन माने एक युद्धा एक तरफ तो यह अर्जुन की माने एक युद्धा की मूर्खता को दरशारा है कि भाई तुम इतनी बड़ी सेना लेकर सारी तयारियां करके सारे अस किसके साथ है किसकी विर्थ्भ तै Maui लड़ना है तो है या कूंसी मौर्गदा की बात करें अब क्या देखना है शंप भशंप ना दो चुका है अब लड़ना शुरू करना है और तुम क्यारो युदर रत को दोनों सिनाओं के बीच में ले जाकर खड़ा कीजिए यह अर्जुन की बुद्धि मत्ता उसकी समझ और उसकी जागरुपता को भी दर्शारा है कि कम से कम में मैंने अर्जुन ये अच्छे से जान तो लूँ कि आखिर मुझे युद्ध करना किस किस के साथ है और जिनके साथ ये युद्ध होने जा रहा है क्या उनसे युद्ध करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए किनके साथ कर रहा हूँ और जिनके साथ कर रहा हूँ उनके साथ मुझे करना भी चाहिए ये युद्ध या नहीं करना चाहिए और जिस वज़ा से ये युद्ध होने जा रहा है क्या वह वज़ा ऐसी है भी या नहीं कि उसके लिए इतना बड़ा युद्ध किया जाए लड़ू भी तो क्यों लड़ूं मुझे पता होना चाहिए न तो मुझे वो जानना है तो उसकी लिए अरजुन कहते हैं कि रत को दोनों सिनाओं के मद्ध में लेकर चलिए और वहां खड़ा कीजिए अब यहां से क्या समझा रहा है हम अपने जीवन में बहुत सारी ऐसी हरक करते करते हैं से काम करते हैं से काम का चुनाओं करते हैं चाहिए वो काम हो कोई वस्तुएं हो कोई विचार हो किसी तरह का निरने हो हम उसको बस इसलिए कर देते हैं क्योंकि हमारे आसपास सब लोग कर रहे हम नोकरी करते हैं क्यों क्योंकि सब नोकरी करते हैं हम किसी प्र हिंदू हैं तो हम हिंदू के तरफ खड़ाब जाते हैं मुसल्माने हम नहीं देखते हैं हम तो बस यह देखते हैं कि हमारा स्वार्थ कि धर है हमारे भाई की या हमारे घर में से किसी की भी मान लेते हैं हमारे भाई की ही किसी से लड़ाई हो जाती है तो हम यह नहीं देखते कि उसमें गलती किसकी है हम जाकर सीधे खड़े हो जाते हैं अपने बाई के साथ और चाहे गल्टी बहले ही हमारे भाई की यो पर हम क्या क्या इनकर बहाई है लिए मेरा तो यहाँ पर मोह के कारण आप उसका साथ दे रहे हैं जिसका साथ नहीं देना चाहिए ange हम जिसको बढ़ावा नहीं देना चाहिए जैसे कि दूर्योधन के साथ उसके सारे भाई वो जो योद्धा है वो खड़े हुए हैं क्यों लालच के कारण कुछ मोह के कारण कुछ कि मेरा भाई है तो उसके तरफ से लड़ेंगे तो मोह के कारण भी ममत्व के कारण लालच के कारण वो यह नहीं देख रहे हैं कि यह गलत है या सही है दूर्य धन सही कर रहा है या गलत कर रहा है ऐसा कोई नहीं देख रहा है बस कोई कहते है कि देखो नियम है या मर्याद आए है या हम राज्य के नियमों का उलंगन नहीं कर सकते या हमारी मजबूरी है बहा साथ दे रहे हैं अधर्म का वो नहीं देख रहे हैं धर्म अधर्म क्या है सही गलत क्या है उचित अनुचित क्या है वसो साथ दे रहे हैं तो अरजुन चाहता है कि कहीं ऐसा कुछ तो नहीं हो रहा है कहीं मैं किसी एक पक्ष का होकर के तो कुछ नहीं कर रहा हूं इसलिए मै निश्पक्च हो कर ये देखना चाहता हूँ बिलकुल बीच में ले जाकर खड़ा करिए ताकि मैं दोनों तरफ समान रूप से देख सकूँ कहीं ऐसा ना हो कि एक तरफ का हो जाओ और दूसरी तरफ कम देखूँ दोनों तरफ में बराबर और एक ही उचाई से एक ही जगा से देख सकूँ निर्पेक्च हो कर देख सकूँ इसके लिए दोनों से नाओ के 20 में ले जाकर खड़ा करिए मुझे जानना है कि जो मैं कर रहा हूँ वो करने लायक है भी या नहीं वो किया जाना चाहिए ये नहीं किया जाना सा तो जब हम अपने जीवन में कोई निर्णे लेते हैं बड़े, कुछ कर रहे होते हैं, तब हमें ये नहीं देखना है कि मेरा स्वार्थ किदर है, उसका स्वार्थ किदर है, मुझे कैसा लग रहा है, उसे कैसा लग रहा नहीं, लोग क्या कहेंगे, समाज क्या कहें, इन सब को नहीं देखना है हमें देखना क्या है हमें देखना है कि उचित क्या है अनुचित क्या है क्या सही है क्या गलत है क्या आवशक है और क्या आवशक नहीं है क्या धर्म के पक्ष में है क्या होना चाहिए क्या संसार के कल्यान के पक्ष में है और क्या नहीं यह हमें देखना है क् शांती इस्थापित करने के लिए अहिंसा इस्थापित करने के लिए किया जाना चाहिए और क्या है जो अशांती को बढ़ावा देगा हमें यह सब समझना चाहिए हमें यह नहीं देखना चाहिए कि कौन मेरा है कौन मेरा नहीं है कौन अपना है कौन पराया है किस से मुझे लाब मिल रहा है किससे नुकसान हो रहा है कौन मेरे स्वार्थों के पूर्ति कर रहा है और कौन मेरे स्वार्थों के पूर्ति नहीं कर रहा है यह सब नहीं देखना है कहां और व्यक्तिकत रूप से कहें तो कहां मैं मुक्ति को प्राप्त हो रहा हूं कहां मेरे जीवन में श इतना को कुछाई मिल यहीं मैरे समझ बढ़राइए मैं सहसी हो राहूं मैं निडर हो रहा हूं मेरे जीगयो क्लिद में प्रेम बढग रहा है शांत ही बढ़र रहें तो मैं उधर बढ़ूँगा पर चाया वो रास्ता कठिन हो या असंभव प्रतीत हो मैं उधर ही जाऊंगा क्योंकि यही उचित है यही सही है और यही आवशक है तो यहां जो अरजुन कह रहे हैं कि दोनों सेनाओं के मद्ध में ले जाकर रत को खड़ा कीजिए यह बात इसी और संकेत कर रही है कि हम कुछ भी करने से पहले इस चिति को समझे की चल क्या रहा है और अरजुन ने ये भी कहा है कि इस युद्ध रूप व्यापार में मुझे किन-किन के साथ युद्ध करना योग गया है तो युद्ध को व्यापार भी कह रहा है इस पर भी हमने चर्चा की थी रिस्तार्थ तो युद्ध को व्यापार कहा गया है और व्यापार होता भी है क्यों? क्योंकि हम जो है अपने नीजी स्वार्थों के लिए व्यापार किसलिए होता है? व्यापार होता है अपने नीजी स्वार्थों के लिए और चुकि अर्जुन अपने नीजी स्वार्थ के चलते ही युद्ध के लिए गया था अर्जुन जब युद्ध के मैदान में इसलिए तो वो उसके हाथ कहा अपने लगते हैं बाद में तो अर्जुन अपने नीजी स्वार्त के चलते ही युद्ध के मैदान में गया था धर्म के खाते तोड़ी ना वो गया था वो श्लिए थोड़ी नहीं गया था कि दूरे धर्न को हराना है उससे लड़ना है तिक धर्म के लिए अभी आवशाक से नहीं वो तो अपने स्वार्थों के लिए गाया था अर्जुन आया था अपने अहम के अनुसार बदले की भावना से आया था कि उसके साथ गलत हुआ है लालच के लिए आया था कि राज छूट रहा है हाथ से छीन दिया है इर्चे भाव के कारण आया था और अर्जुन क्रोधित था तो अपने क्रोध के वशिवूत होकर वो युद्ध के मैदान में आया था उसके विवेक पर बेहोशी छाई हुई थी अर्जुन के मद के कारण तो अर्जुन तो अपने अहम के चलते आया था युद्ध के मैदान तो अर्जुन तो अहम के चलाय चल रहा था धर्म अधर्म का तो उसे कुछ पता था नहीं इसलिए तो सामने जब वो अपने सोजनों को देखता है तो उन्हें देखकर अर्जुन कहता है कि मेरे अंग शितिल हो रहे हैं मेरा गला सूख रहा है हाथ से गांडी धनूज गिर रहा है तो अचा जल रही है और मन ब्रहमित हो रहा है तो क्या होगा यही होता है जब हम अपने जीवन में अड़ जाते हैं कि हम देखते हैं कि हमारे साथ गलत हो रहा है या हमारे घर में परिवार में या हमारे संबंद में या जब और आगे बढ़ें तो हमारा समाच या और आगे बढ़ें तो हमारा राज जी या हमारी राज जी व्यस्ता या और आगे जाए तो हमारा धर्म जो है गलत बातों को बड़ावा दे रहा है पर फिर भी हम यह कह देते हैं देखो अरे हमारा धर्म है गलत चलता है तो च करते हैं अपने धर्म के खिलाफ अगर हम ही बोलेंगे तो दूसरे लोग फिर चर्चर जाएंगे इस तरह से हम बातों को टाल देते हैं क्यों अपना है ना वो मेरा मेरा धर्म है मेरा तो यह कोन है जो मेरा मेरा करा यह आहम है और आहम नहीं चाहता कि वह चोंट खाए उसके पर चोंट की जाए हम यह स्विकार ही नहीं करना चाहता कि जो मेरा है वो भी गलत हो सकता है और इसलिए जब हम देखते हैं कि समाज में गलत होते हैं तो हम करते हमारा समाज है कोई दूसरे देश का व्यक्ति मान लोग पश्चिमी लोग तुम से कह दें कि तुम्हारे समाज है गलत कैसे हो सकता है मेरा मेरा समाज है तो यहां आजाता है फिर अहम बीच में तो अहम के कारण हम गलत को भी गलत नहीं कह पाते हैं चुकि हम उसे अपना मान लेते हैं और जब हम गलत को भी गलत नहीं कह पाते हैं तो उसके खिलाफ हम जा नहीं पाते हैं उसको ठ ठीक करने के लिए हमारे उपर जिम्मेदारी आती है तो ये तो मेरे अपने हैं ये गलत हैं तो इनको मैं कैसे मार दूं इनके खिलाफ कैसे चले जाओं हमारे हाथ का अपने लगते हैं हमारा गला सूखने लग जाता है हमारे हाथ से अस्त शस्त और ग्यान सब कुछ बिखर ज जाती है शितिल हो जाती है बिल्कुल सोच विचार ही नहीं कर पाती है कि क्या करें क्या ना करें क्या जवाब दें मन ब्रमित होने लगता है हम डर जाते हैं घर के अंदर इस्त्रियों का शोशन हो रहा होता है उनका पती उनका शोशन करता है पिता उनका शोशन करता है प्रवाई ना करने के नाव पर कई तरह के हम देखते हैं ये सिर्फ पुरुषों के साथ भी होता है लेकिन महिलाओं के साथ ज्यादा होता है पर वो सहन करती है क्यों अरे मेरे माता पिता है ना मैं क्या कह दूं से मम्मी पापा को बुरा लग जाएगा अरे वो बड़े हैं सम्मान करना पड़ता है अटाओ दूर इने भाड में जाए ऐसा बड़ापन कौन से वो तुम्हारे अपने जब वो तुम्हारी चेतना को बिलकुल बरबात कर रहे हैं तुम्हारे जीवन को बिलकुल नर्क बना रहे हैं फिर भी तुम उने अपना कह रहे हो अर्दुन क्य ख्जिद लिए जो उनका नहीं था वो भी उन्होंने जीं लिया अरजुन से उसके बाद भी क्या कह रहा है यहिछ करते हैं हो यही हालत तुम्हारी रिए इसलिए तो देखते हो कि तुम्हारे सांथ वो घलत कर रहे हैं अब वो तुम्हारे घर वाले परिवार वाले रिष्टेदार कोई भी हो सकता है पती पतनी भाई वहन माता पिता कोई भी हो सकता है वो तुम्हारे साथ गलत कर रहा है तुम यह देख रहे हो पर तुम उनके खिलाफ क्यों नहीं जाते मेरे अपने हैं इनको दुख होगा होई तो होने दो कृष्ण तो यहां कह रहे हैं इनको मार तू दुख की छोड़ दुख होगा या नहीं होगा अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा लोग क्या कहेंगा संसार क्या कहेंगा क्यों देखो इसने अपनों को मारा तो उनका जो काम था उनका जो पाप था उन्होंने जो गलत काम किये थे वो इतना बड़ा था उसके सजा इतनी ही बड़ी थी कि उनको मोत मिलनी चाहिए तो उनको मोत मिल गई और वो आवशक भी थी उनको मारा जाना आवशक था और युद्ध जीता जाना भी आवशक था क्योंकि अगर ऐसे जो शोशन करते हैं जो अत्याचार करते हैं जो क्रूरता करते हैं जो अधर्म को बढ़ावा देते हैं वो लोग अगर शाशन करेंगे उनके हाथ में अगर देश को चलाने का अधिकार होगा सारे अधिकार उनके पास होगे सारी ताकत उनके पास होगी तो समाज के साथ क्या करेंगे जब वो अपने ही भाईयों के साथ अपने ही सगे संबंदियों के साथ ऐसा कर रहे हैं तो वो इस दुनिया का इस देश का क्या करेंगे लोगों के साथ क्या करेंगे नदी ताला पशुपक्षियों इनका क्या हाल कर कि इसके कलपना भी कर सकते हो तो इसलिए चाहे अरजुन वो तुम्हारे अपने हैं होंगे वो तुम्हारे गुरु रहे होंगे कभी कभी वो तुम्हारे भाई रहोंगे तुम्हारे पुत्र रहोंगे मामा रहोंगे सग संबंदी रहोंगे वो रहे थे अब नहीं रहे क्यों कि जो कोई भी कृष्ण के खिलाफ गया वो अपना नहीं रहा या तो तुम कृष्ण को अपना कह दो या उन्हें अपना कह दो अगर तुम कृष्ण को अपना कह रहे हो तो तुम्हें उनसे युद्ध लड़ना पड़ेगा क्योंकि वो कृष्ण के खिलाफ है और कृष्ण क समानता प्रेम करुणा इन सब के खिलाफ है वो हिंसा के पक्ष में है वो शोशन करते हैं वो अत्याचारी है वो कुरून है तो वो कृष्ण के पक्ष में नहीं है जो प्रेम के पक्ष में है जो शांति के पक्ष में है जो समानता के पक्ष में है जो न्याई के पक्ष में है जो संसार के करल्यान के पक्ष में इसका अर्थ हुआ कि वो कृष्ण के साथ है वो कृष्ण को अपना कह रहा है तो जिन्हें तुम अर्जुन अपना कह रहे हो वो सब तो इन सब मेरे साथ है नहीं वो सब तो धर्म के साथ खड़े नहीं है वो सब तो अहिंसा के साथ खड़ नहीं है तो इसका अर्थ क्या हुआ कि वो कृष्ण के खिलाफ है अर्जुन तो इनको मार अब नहीं है वो तेरे अपने तो तुम्हारे जीवन में भी जो शांती के खिलाफ हो जो धर्म के खिलाफ हो जो न्याई के खिलाफ हो जो शोशन करता हो जो अत्याचार हो इसका अर्थ है कि वो कृष्ण के खिलाफ है अब तुम चुनलो कि तुम्हें कृष्ण का साथ देना है कृष्ण के साथ खड़े होने है या उनके साथ खड़ा होने है और अब आगे अर्जुन क्या रहा है अर्जुन कहते हैं कि राज्य वगेरा कुछ नहीं चाहिए मुझे और दखो राज्य वगेरा और यह जो युद्ध होता है यह सब लड़ा इसले जाता है कि इससे कुछ जीता जाएगा और यह सब जीता जाता है यह सब उनके लिए जीता जाता ह जिनको हम अपना कहते हैं जिनको हम स्वजन कहते हैं और जिनके लिए सब कुछ राज सुख आदी हैं वो सब तो इस युद्ध में लड़ने मरने को खड़े हैं इधर भी और उधर भी तोना तरफ मेरे अपने ही हैं तो अगर मैं जीट भी गया तो उनका करूंगा क्या इससे बात यही समझा रही ही ना कि अर्जुन क्या कि अर्जुन इन सब चीजों के लिए ही तो लड़ने आया था पर अब वो पीछे क्यों हट रहा है कि कि सामने उसे उन्हीं के साथ युद्ध करना है जिनको वह अपना कहता है और वही लोग उनके खिलाफ युद्ध करेंगे इन्हीं के पास आती ना इसका अर्थ क्या हुआ अर्जुन संसार के कल्यान के लिए नहीं कर रहा है अर्जुन युद्ध करने आया अपने स्वार्थों के लिए धर्म के लिए नहीं आया था क्योंकि धर्म के लिए अगर आया होता तो वह ये बात नहीं कहता कि मुझे रा रहा था वो भी अपनों के लिये अपने सुक्ष κे लिये लालच के लिये राज्य के लिये तो इसका रूज यह हुआ कि वुद्धर्म और अधर्म नहीं जानता वो उच्चित और अनुचित का भेद अभी नहीं कर पा रहा है क्योंकि अगर उज़र पता होता है कि धर्म क्या अधर्म क्या है तो वो देख पाता कि दूरियोधन जो कर रहा है वो धर्मिक नहीं वो अधर्मिक है दूरियोधन जो कर रहा है वो अनुचित है इसलिए चाहे उदर जो लोग खड़े हैं वो मेरे अपने रहे हों मेरे गुरू रहे हों भाही रहे हों कोई भी रहे हों युद्ध किया जाना चाहिए अर्जुन ये पहले ही समझ जाता अठारा अध्याय कृष्ण को सुनाने की अवश्यक्ता नहीं पड़ती पर चुकि अर्जुन धर्मा धर्म नहीं समझता क्यों क्यों नहीं समझता क्योंकि अर्जुन धर्म के नाम पर सिर्फ कर्मकांड समझता है जिनको हम कहता है गरुड पुरान वो पुरान तो ये पुरान ना जाने कौन कौन सी पुरान ना जाने कौन कौन सी कथाएं कहानियां वो सब इसलिए अरजुन जो अपने नहीं है उनको भी अपना कह रहा है और युद्ध से पीछे हट रहा है इसलिए हमें ये पता होना आवशक है कि क्या धर्म है क्या अधर्म है क्या उचित है क्या अनुचित है कौन है जिसे अपना कहा जाए कौन है जिसे अपना नहीं कहा जाए ये हमें पता होना चाहिए अन्यता हमारे जीवन में भी यह हो सकता है कि हम उन लोगों को अपना बना दें उन लोगों को हम अपना कह दें जो अपने के लायक हैं ही नहीं और उन्हें अपना कहने के चक्कर में हम कृष्ण से भी हाथ दो बेटें ऐसा हो सकता है और होता है हम अन्याई सहते हैं हम शोशन सहते हैं हम अधर्म को होने देते हैं उसके भागिदार बन जाते हैं उसमें साथ दे देते हैं और कृष्ण हमारे साथ होते हैं फिर भी हम उनको देखने पाते हैं नजर अंदाज कर देते हैं तो जीवन में जब भी कभी ऐसा इसी इस्तिती आए जहां तुम्हें ये निर्णे लेना हो कि किसके पक्ष में खड़ा हुआ जाए और किसके विपक्ष में तब ये नहीं देखना है कि कौन अपना है कौन पराया है कौन अमीर कौन गरीब कौन किस जाती का कौन किस धर्म का कौन छोटा कौन बड़ा कुछ नहीं देखना है हमें ये देखना है कि कौन धर्म के तरफ है कौन शांती के पक्ष में है कौन अहिंसा के पक्ष में है कौन न्याय के पक्ष में है कौन संसार के करल्यान के पक्ष में ह या कहो कौन कृष्ण के साथ हैं हमें उस तरफ से खड़े होना है फिर कृष्ण के साथ खड़े होने के लिए अगर हमें उने के खिलाव भी खड़ा होना पड़ रहा है जिने हम अपना कहता है तो हम खड़े होने से पीछे नहीं हटेंगे जो हमें संसार के बंधनों से मुक्त करें, जो हमें शांती दे, जो हमारी चेतना को उपर उठाए, हमारी समझ को, हमारे ग्यान को, हमारे बोध को बढ़ाए, हमें उस ओर आगे बढ़ना है हमें अपने लालच, अपने क्रोध, अपने मोह, अपने इर्शा, अपने कामनाओ, इन सब के आधार पर निर्णे नहीं लेना है हमें उचित और अनुचित को देखना है, जानना है, समझना, फिर निर्णे लेना है और अब आगे अर्जुन कहते हैं कि कृष्ण आप प्रत्वी तो छोड़े आप तीनों लोकों के राज्य भी मुझे देंगे अगर इनको हरा कर तीनों लोकों के राज्य भी अगर मुझे मिलेंगे तो अपने स्वजनों को मार कर तो मुझे वो भी नहीं चाहिए और अर्जुन कहते हैं कि इनको मार कर तो हमें पाप ही लगेगा फिर आग कहते हैं कि इनको मारने के लिए हम योग नहीं हैं लो भाईया प्रत्वी छोड़िये हम स्वर्ग का भी त्याग कर सकते हैं इनके लिए तो सब देख रहा है ना कि तुम अपने लाला अच अपने स्वार्थों के लिए काम कर रहे थे हम भी अपने जिएन में जो भी करते हैं सिर्फ अपने स्वार्थों के लिए कर रहे होते हैं हम ये नहीं देख रहे होते हैं कि हम जो कर रहे हैं उसमें संसार का करल्यान हो रहा है या नहीं हो रहा है। और निश्काम कर्म और सकाम कर्म की जो बात कृष्ण करते हैं वो देखने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि तुम जो कर रहे हो उससे संसार का कर्लियान हो रहा है या नहीं हो रहा है अगर तुम्हारे कर्म सिर्फ अपने स्वार्थों के पूर्ति के लिए किये जा रहा है तो वो सकाम कर्म है और तुम्हारे कर्म अगर संसार के करल्यान के लिए है तो वो निशकाम कर्म है और यहां कृष्ण आगे बताते हैं कि अरजुन निशकाम कर्म करो और यहां जो कर्म है अरजुन के वो सकाम ही है मने वो राज्य के लालच में है कहरा न प्रत्वीत तो छोड़िये तिनों लोग के राज्य भी छोड़ दूँगा मतलब तुम आये थे इसी कामना को लेकर वो तो सामने तुम्हारे अपने दिग गए जिनको तुम अपना कहते आये थे इसलिए तुम कह रहा हो कि इनको छोड़ दू सबको आनिय था यहीं सामने अगर कोई और होता जिनको अरजुन अपना नहीं मानता था तो अरजुन क्या ऐसे हट सकता था पीछे नहीं फिर तो कह देता अरे युद्ध करना है चलो करते हैं लड़ते हैं मरते हैं हम भी ऐसे होते हैं सामने कोई और है तो हम चड़ बेड़ते हैं हम सोचते ही नहीं फिर भले ही वो सही हो हमें ये नहीं करना है हमें देखना है क्या उची थे क्या उची थे क्या सही है क्या गलत है वो हमें देखना है अर्जुन की भाती नहीं करना जो वो कर रहा है भी कि सामने वो दिख गए जिनको स्कून का रिस्ता है जिन से जिन से शरीर का संबंद है तो उन्हें अपना कहा दिया और वो गलत हैं फिर भी हम कहा रहें अरे इनको कैसे मार दूँ यह तो मेरे दिल में वस्त है ऐसा नहीं करना और कह रहा हैं कि इनको मार कर हमें पाप लगेगा अब यह पाप और पूर्ण और इन सब की बात कहा होती है यह कर्मकांडम है एशा गुरु को मारा तो पाप लगेगा भाईयों को मारा तो पाप लगेगा अपने पिता पुत्रों को मारा तो पाप लगेगा अरे छोड़ो हटाओ क्रिशन कहते हैं तू चुपचाप युद्ध कर यही तेरा धर्म है और कौन मरता है, कौन जीता है इसकी परवा छोड़ क्या युद्ध करके क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा छोड़े सको तो युद्ध कर युद्ध करना अभी तेरा करतव है तेरा धर्म है तो युद्ध कर करना है जो धर्मिक है वो करना है जो सही है वो करना है क्या पाप क्या पूर्ण क्या अपना क्या पराया कुछ नहीं देखना जो पापी है जो अधर्मी है जो शोशक है जो अच्त्याचारी है वो अपना कैसे हो सकता है उसे नहीं मारना पूर्ण कैसे हो सकता है वो गुरु कै किसी पढोसी ने लुए ना हम लो तुम स्थी और किसी पडोसी करे दिया तो तुम जाकर रेपोट कराये या दंगा कर दिया या उसे मारा पीटा तुम्हारे साथ तुम्हारा पती है तुम्हारा भाई यह पहले बालादकार करें तो तुम के लोत मेरे अपने हैं इनके खिलाफ किसरे चली जाओं भधाव दूर कौन से अपने तौरे अपने होते तो वह एसा करते नहीं करते। तो हमें उचित अनुचित देखना सही गलत देखना है अगर कोई गलत कर रहा है तो फिर वो अपना नहीं रहा और उसके खिलाफ उचित कदम उठाना पाप कभी नहीं होता है और अरजुन कह रहा है कि इनको मानने के लिए हम योग्य नहीं है वा भई तुम कृष्ण को भी अयोग्य बता रहा है कमाल है तो ये सारी हरकते हम करते हैं न जो ताकतवर है जो हमें सही रहा दिखाता है उसे भी कमजो और उसे भी गलत दिखा देखें यह हम करते हैं अभी तुम कह सकते हो कि मैं जो कह रहा हूं ये तो गलत है ये क्या किताब में लिखा था, तुम बात मान रहे हो, कर रहे हो मैं कहा कह रहा हूँ, क्रिश्न कह रहे है फिर तुम ये भी कह सकता रहे, क्रिश्न भी कर लाते और ये ही फिर अर्जन कर रहा था फिर अर्जन को युद्ध करना पड़ा न, जब जाना उसने तो अब तुम पहले ही जान रहे हो, समझ रहे हो, तुम जीवन में सही नहीं नेलो क्यों अत्याचार से रहे हो, क्यों शोशन से रहे हो, क्यों अधर्म को जेल रहे हो, क्यों हर किसी को अपना बनाये बेठे हो क्यों इतने डर रहे हो, क्यों काप रहे हैं तुम्हारे हाथ, क्यों तुम नेड़ने नहीं ले पा रहे हो मन ब्रमित क्यों हो रहा है, क्यों इतनी पीड़ा से रहे हो अगर किसी को अपना कहकर, स्वजन कहकर तुम्हें पीड़ा ही सहनी पड़ रही है संसार के साथ अब वो तुम्हारे साथ गलत कर रहे है इसका अर्थ यही है कि वो संसार के साथ गलत कर रहे है क्योंकि अगर वो तुम्हें अपना कहकर तुम्हारे साथ गलत कर सकते हैं तो संसार के साथ कितना गलत कर सकते हैं यह देखना है न तुम्हें तुम्हाने वो संसार के साथ गलत कर रहे हैं तो क्यों तुम संसार के साथ गलत होने दे रहे हो वो करो जो संसार के करल्यान में है मने तुम्हारे हित्म में है तुम्हारी मुक्ती में सायक है तुम्हारे दुख, दर्द, पीड़ा से जो मुक्ती दे उसके पक्ष में करो जो तुम्हें सही दिशा दे जो तुम्हें कृष्ण के और बढ़ा है वो करो वरना करते रहो ऐसे ही जैसे यहां युद्ध ना करने के लिए अर्जुन बहाने ढून रहे हैं कभी कह रहा है कि इनको अपनों को मार दिया तो देखो कुल का नास हो जाएगा और कुल का नास हो गया तो कुल धर्म नस्ट हो जाएगा कभी कहते हैं कि कुल धर्म नस्ट होने से पाप पर जाएगा कभी कहते हैं अगर ये सारे छत्री मर गए तो इनकी स्त्रियां दूशित हो जाएगी और इस्त्रिया दूशित हो गई तो वो दूशी जाती के पुरुसों के साथ संबंद बनाएंगी वर्णा कहा जाएंगी और जब संबंद बनाएंगी तो वर्ण संकर उत्पन होगा वर्ण संकर जब उत्पन होता है तो उससे वर्ण संकर के कारण नर्क भोगना पड़ता है नर्क वोकते हैं तो हमारे जो नर्क और स्वर्ग में जो हमारे पितर लोग हैं उनका स्राद और उनका तरपन से भी वह वंचित रह जाते हैं यह देखो यह सारी बाते कहा होती है पितर लोग स्वर्ग नरक कर्म कांड अरपन तरपन शाद यह सब कहा होता है यह वनसंकर और जाती और यह कहा है यह इन दो कोड़ी के घटिया जिनको हम धर्म के नाम पर पढ़ रहे हैं उन सब में लिखी है और इनी के कारण तुम्हारे जिनकी नरक बनी विए कभी स्वर्ग के नाम पर कभी नरक के नाम पर तुम्हें डराया जाता है ब्रहमित किया जाता है पाखंड पहलाया जाता है कभी जाती के नाम पर तुम देख रहा कितने बरबाद है हमारे देश और यह दुनिया कितना शोशन हुआ है कितना लड़ा अरजुन जाती की बात कर रहा है, यहां पढ़ रखी है, इसे तरह बहाने बनाते रहेंगे, व्यर्थ बातों में उल्जए रहेंगे, और इनμη के कारण ब्रहमित होते से रहेंगे जैसे कि अरचुन हो रहे हैं यह सारी मूरता की बाते अरजुन करने थांगे UC करने के लिए क्लाफित कर्म से बचने के लिए क्योंकि करने कले juvenile उसे करने के लिए उसे उन सब के खिलाफ जाना पड़ेगा जिने वो अपना कहता है था क्योंकि वो उसके अपने हैं नहीं उसे अपने खुद के खिलाफ जाना पड़ेगा क्योंकि उसने खुद ने कुछ मानिता हैं कुछ धार्णा हैं कुछ परंपरा हैं कुछ द्धान, कुछ विश्वास बना रखें वो सब तूटेंगे कुछ उसके संसकार हैं जिन से वो संसकारित हैं वो सब तूटेंगे, बिखरेंगे माने उसे खुद के अपने खिलाब भी जाना पड़ेगा और हम अपने ही खिलाब जाएं हम ये स्विकार करें कि हाँ आज तक मैं जैसा सुचता था जो समझता वो सब गलत है उसके लिए बहुत साथ चाहिए तो हम भी अपने जिन में फिर सही काम नहीं कर पाने के इस सब बहाने बनाते हैं कि देखो यार मैं मजबूर हूँ अरे मेरे पास तो ये नहीं है मेरे पास तो वो नहीं है अरे वो मेरे अपने हैं अरे उनको सब माता पिता है ना उनका सम्मान तो करना पड़ता है अरे वो बड़े हैं अरे ये तो पाप है इस तरह के बाते हम करते हैं सही ना करने के पक्षम है तो इन सब से बाज आओ, धर्म को जानो, उपनिशत वेदान्त को पढ़ो तब जानोगे श्रीमत भगवत गीता को अच्छे से पढ़ो समझो तब जानोगे कि क्या धर्म है और क्या धर्म है, क्या उचित है और क्या अनुचित है कि कथाएं कहानिया सुनना बंद करो समाज में जितने भी गुरु घंटाल फिल रहे हैं वो सब तुम्हें 99% 99% जितने भी हैं वो सब तुम्हें मूर्क बना रहे हैं पागल बना धर्म के नाम पर तो उनको सुनना बंद करें या तो कोई सही मिले तो उसे सुने उसे पढ़ें उसे समझें और नहीं तो स्वध्याई करें जो मूल गरंते वो लाएं उनको समझने का प्रियास करें किसी बाबा जी को बड़े मंच पर बेठा ये देखकर ये मत मान लिया करो कि वो सही ही कह रहा है या उसे बहुत सारे लोग सुन रहे हैं बड़े बड़े लोग सुन रहे हैं देश विदेश के सुन रहे हैं पड़े लिखे लोग सुन रहे हैं तो सुनने दो ना सुन रहे हैं तो तुम्हारे जिन्दगी अगर नहीं सुदर रही है तुम्हारे जिन्दगी अगर नहीं बदल रही है तो सब कुछ पाखंड है तुम्हारे जिन्दगी में प्रेम करुणा साहस बल इस पस्टता समझ आये तुम्हारे चेतना की समझ बढ़ करने के लिए जो पिछले वीडियोज हैं उन्हें सबको पूरा देखो ताकि और अच्छे से तुम्हें समझाए कोई प्रिश्ण हो तो कमेंट करके पूछे या इंस्ट्राजान पर मेसेज करें